Hello friends, this is Chandan, welcome to my channel. आज हम लोग ये Lal Singh Chaddha, ये जो रिसेंटली मूवी रिलीज हुआ है, ये कल ही रिलीज हुआ है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और ये जो मैंने पार्ट लिया ना, ये IMDb से लिया है, मतलब ऐसा मत सोचिएगा कि मैंने कहीं से भी चोरी किया है या ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोगों को डिस्कस करना है कि ये मूवी एक्चुअली बॉक्स ऑफिस में फेल क्यों कर गया, ठीक है। तो फर्स्ट थिंग आपको ये चीज़ समझना चाहिए कि जो एकदम पहला रीज़न है, ये जो मूवी है ना, ये forrest gump का copy है। आपको पता होगा, आपने forrest gump movie देखा होगा, वो 1992 93 उस टाइम पे ये मूवी निकला था। तो उस मूवी का एक इंडियन वर्जन बनाने की कोशिश किया गया है। और जैसे कि सब में होता है, आप जब कॉपी करना चाहेंगे ना चीज़ों को, तो उससे क्या होता है, एक गलत इंप्रेशन लोगों के पास जाता है, और जिसके कारण क्या होता है कि जो ओरिजिनल है ना, आप बहुत लोग क्या करता है, वही मूवी देख लिया है और वो एक्चुअली आपका दिमाग में रह जाता है। और वो चीज़ लेके जब आप Lal Singh Chaddha में जाके देख रहे हैं ना कि खराब एक्टिंग है, कोई स्टोरी नहीं है, कुछ इंडिया पाकिस्तान का बकवास सा एक रिलेशन दिखाया गया है जहाँ पे आपका दूर दूर तक रियलिटी से कोई मतलब नहीं है, तो तब ये ऑटोमेटिकली फेल होने वाला ही था। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो स्टार है ना, ये आमिर खान, करीना कपूर या नागा चैतन्य अक्कानी। देखिए ना आमिर खान, करीना कपूर या नागा चैतन्य अक्कानी, ये तीनों ही मतलब नेपोटिज्म का एक मास्टरपीस है, ठीक है। किसी ने उतना हार्डवर्क मुझे तो लगता नहीं है किसी ने किया है। ऐसे ही जस्ट उनका जो मतलब पापा मान लीजिए या कुछ अंकल वगैरह, वो पहले से इंडस्ट्री में था, तो इन लोगों को मिल गया एक्टिंग। तो इसके वजह से मतलब थर्ड क्लास एक्टिंग है, जिसके कारण ये फेल होना ही था। उसके बाद ये देखिए अतुल कुलकर्णी, ये राइटर है। देखिए अतुल कुलकर्णी के बारे में भी उतना बहुत अच्छे इंप्रेशन इंडस्ट्री में है नहीं, क्योंकि बहुत बार ये लोग हिंदू के बारे में अलग गलत सलत बयान देता है जो बहुत लोगों को पसंद नहीं है। तो ये एक मेन प्राइमरी रीज़न है इस मूवी का फेल होने में। देखिए Lal Singh Chaddha तो forrest gump का copy है, लेकिन आपको पता होगा ये आमिर खान का कुछ मूवी आया था ये 2014 में पीके बोल के, जहाँ पे ऑलमोस्ट सिमिलर एक कैरेक्टर प्ले किया था आमिर खान ने, जो मतलब पहले से थोड़ा पागल टाइप का वो लगना दिखाया था। ये पीके में भी सेम, Lal Singh Chaddha में भी वही सेम है। इवन लाल सिंह पीके में दिखाया गया है कि एक इंडियन हिंदू लड़की पाकिस्तान का मुस्लिम लड़का से प्यार करता था, उसके बाद उन लोगों का एक बॉन्डिंग बन जाता है। और यहाँ पे भी सेम Lal Singh Chaddha में भी दिखाया गया कि एक पाकिस्तान सोल्जर से आमिर खान, मतलब जो इंडियन सोल्जर्स है, तो उनका बहुत अच्छा रिलेशन बन जाता है। उसके बाद दोनों मिलके बिजनेस स्टार्ट करता है और वो बिजनेस फ्लरिश कर गया। अब प्रॉब्लम ये है कि ये चीज़ अगेंस्ट हिंदू के अगेंस्ट में चला गया। इवन आप हिंदू के अगेंस्ट पे नहीं जाएंगे तो हमारा जो कंट्री है ना इंडिया, और अभी हम लोग क्या है वो 15 अगस्त को ये हम स्वतंत्र दिवस मनाएंगे, तो ये जो चीज़ है ना हमारा एज ए इंडियन ये सब चीज़ें हमें हर्ट करता है। तो जिसके कारण क्या हुआ कि ये लाल सिंह चड्ढा यहाँ पे भी फेल कर गया। इसके बाद देखिए आमिर खान जो उनका जो एक टीवी सीरियल चलता था ना वो सत्यमेव जयते, जो सोसाइटी के ऊपर था, मतलब जितना भी सोशल कॉज के ऊपर था। लेकिन वहाँ पे भी क्या हो गया कि over a period of time जो मतलब सीरीज बनता था ना वो मोस्टली एंटी हिंदू होता था। तो जिसके कारण क्या होता है कि जो मास पीपल हैं उनको ये चीज़ बहुत अच्छा नहीं लगा। तो ये भी एक रीज़न है जिस वजह से क्या हुआ कि आपका जो मूवी है ना लाल सिंह चड्ढा ये फेल हो गया। इसके बाद आ जाता है हमारा जो फिल्म का एक्ट्रेस है ना लाल सिंह चड्ढा का, करीना कपूर। ठीक है, करीना कपूर गलत सलत बयान देता है, पता नहीं क्या होता है इन लोगों का, मतलब मीडिया में और फोकस में रहने के लिए कुछ भी बोल देता है। ये आपको पता होगा, ये तो एक एग्जाम्पल है, वो रणवीर सिंह का कुछ नूड फोटो आ गया था ना, तो उसके लिए एक देखिए everyone has a lot free time, मतलब ये एक्चुअली बोल क्या रहा है या कहना क्या चाहता है क्लियर नहीं है, मतलब पसंद है नहीं पसंद है, कुछ गलत चीज़ हो रहा है उसको मतलब उसको बोलो कि हाँ ये गलत है, ये सब कुछ नहीं है। आपको पता होगा ये बरखा दत्त के साथ करीना कपूर खान का एक मीटिंग था, मतलब एक लाइव टेलीकास्ट चल रहा था, ये आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे बरखा दत्त ने बोला था, मतलब नेपोटिज्म के बारे में जब डिस्कशन होना स्टार्ट हुआ था तो करीना कपूर एरोगेंटली बोल दिया कि आपको मूवी पसंद नहीं है तो मूवी मत जाओ, आप ही तो बनाते हो ऐसे ऐसे मूवी स्टार, ऐसे करके बोल दिया। फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने जो नेपोटिज्म का जो इशू था ना ये इन्होंने एक्सेप्ट ही नहीं किया वहाँ पे, लेकिन ये तो सच्चाई नहीं था ना। करीना कपूर को जो रोल मिला है वो किसके वजह से मिला है, क्योंकि इनके जो पापा है या इनके दादाजी है ये इंडस्ट्री में बहुत दिन से रह रहा है। करीना कपूर शादी किससे किया है, वो सैफ अली खान से किया है, और सैफ अली खान का जो आपको पता होगा वो जो पापा है ना वो राजा महाराजा था, तो जिसके कारण उन लोगों के पास बहुत पैसा है, तो जिसके कारण क्या होता है कि इन लोगों को मतलब कुछ बिना मेहनत के ही रोल मिल भी जाता है बॉलीवुड में। तो ये जो चीज़ जिन्होंने मतलब बरखा दत्त ने जब पूछा था तो इन्होंने बोल दिया था, बोलना था ना कि नेपोटिज्म के बारे में आधा ये तुम इसके साइड में बोलो और अगेंस्ट में बोलो, लेकिन तुम जब एरोगेंट हो जाओगे ना, एरोगेंट होकर जब मास जो पीपल है उसको गाली देना स्टार्ट कर दोगे तो तब ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि आपको पता होगा जो मास पीपल है ना, जो मेहनती लोग हैं, मेहनती लोग वो ऐसा नहीं कि उनको उनका पापा या मम्मी से कुछ कुछ मिला है, उनको कुछ नहीं मिला है, सिर्फ नाम ही मिलता है। जैसे मिडिल क्लास में जो लोग हम लोग रहते हैं ना, हमें सिर्फ नाम मिलते हैं अपना मम्मी पापा, और थोड़ा बहुत वो ज़मीन ज़मीन थोड़ा मिल जाता है, लेकिन हमें उतना फैसिलिटी नहीं मिलता है कि अच्छा चलो कैमरा के सामने चले जाए, कुछ किया ना किया, एक्टिंग का कोई मामला नहीं है, ठीक है, एकदम डायरेक्ट मूवी में चला जाता है जो 200 करोड़ 300 करोड़ का मूवी, ऐसा नहीं होता है ज़िंदगी। तो ये भी एक रीज़न है जिसके कारण ये जो Lal Singh Chaddha है ना, ये फेल हो गया। देखिए बॉलीवुड में मूवी बन रहा है और वो मूवी एंटी हिंदू या अगेंस्ट इंडिया या इंडियन आर्मी के खिलाफ नहीं होगा तो ये नहीं हो सकता। और इसमें क्या हुआ है, स्पेसिफिकली टारगेट किया है सिख कम्युनिटी को। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इंग्लैंड का एक क्रिकेटर है, पहले तो ये इंडियन था, मतलब पंजाब से है ये मोंटी पनेसर, आपने पता होगा ये लेफ्ट आर्म बॉलर है। तो इन्होंने भी यहाँ पे इस मूवी को क्रिटिसाइज किया है, ये क्लियरली यहाँ पे लिख रहा है, ठीक है। देखिए forrest gump में हाँ प्रॉब्लम है, वो जो एक सीन था जहाँ पे वो यूएस का जो प्रेसिडेंट था ना जॉन केनेडी, शायद उनको उनके साथ जो आइडियोलॉजी है, मतलब जो अमेरिका का जो आइडियोलॉजी है और जो forrest gump मूवी में जो दिखाया गया है वो सही नहीं है। अब चीज़ें यहाँ पे भी इंडिया में भी सेम हुआ है। एक मूवी में आप जब कोई पाकिस्तान सोल्जर्स को आप बचा के आते हो और उसके साथ आप जब बिजनेस करते हो ना, और पाकिस्तान क्या करता है, जिस दिन ये मूवी रिलीज हुआ था उस दिन क्या हुआ था, पाकिस्तान ने हमारा 4 सोल्जर को मार दिया था। हम लोग आज जिंदा है या बात कर रहे हैं या आप बोल लीजिए आप लोग शायद ये चीज़ें यूट्यूब में देख रहे हैं, ये वही रीज़न है क्योंकि हमारा जो कोई जवान वहाँ पे शहीद हो रहा है, उनका जो ब्लड है ना वो मतलब हमारे देश का जो मिट्टी है उसके साथ घुल जाता है, जिसके कारण हम लोग तब सेफ है। लेकिन आप ये सब चीज़ों को जब आप इग्नोर करना स्टार्ट कर दोगे ना तो तब प्रॉब्लम स्टार्ट होने ही वाला है। और आपको पता होगा जनरली यहाँ पे मैं देख रहा था एक दो ट्वीट जो मुझे सच में ख़राब लगा कि जैसे मतलब इंटरनेशनली भी इस मूवी को क्रिटिसाइज़ कर रहा है, और ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से क्या हुआ कि Lal Singh Chaddha फेल हो गया। इसके बाद क्या हुआ है कि आपको पता होगा ये जो Lal Singh Chaddha मूवी है ना, ये टोरेंट में ऑलरेडी रिलीज हो चुका है। मतलब ये वही है आपका, जब सब आपके पास जितना भी ऑप्शंस है सब आपने ट्राई कर लिया और लास्ट में क्या है, एक पायरेटेड copy completely Torrent में अवेलेबल है। आप मतलब आप में से बहुत लोगों को लग रहा है कि अच्छा आपको मूवी देखना है तो आप वहाँ से भी डाउनलोड करके दिखा मतलब देख सकते हैं। अच्छा, मैंने ये सब चीज़ यहाँ पे क्यों नहीं दिखाया, देखिए ये सब चीज़ दिखाना सही नहीं है, अदरवाइज़ आप एक दो सर्च करेंगे ना तो उसके बाद आपको ये चीज़ पता चल जाएगा। अदरवाइज़ आप हॉस्टल वास्टल में रहते हैं तो इंजीनियरिंग कॉलेज में भी या कहीं पे भी आप मेडिकल पढ़ रहे हैं तो, और कोई भी आपका मतलब लॉ वगैरह कोई पे भी रह रहा है या हॉस्टल में रह रहा है तो एक दो लोगों से आप पूछ लीजिए, आपको ये मूवी एक टोरेंट में मिल जाएगा। और ये भी एक रीज़न है जिसके वजह से क्या हुआ कि Lal Singh Chaddha जो मूवी है ना ये फेल हो गया। देखिए यहाँ इसके बाद होता है कि केबीसी का एक लाइव टेलीकास्ट चल रहा था वो अमिताभ बच्चन के साथ। तो जब एक इंडियन एयरफोर्स का एक लेडी ऑफिसर वहाँ पे आई थी, तो उनको सबने सैल्यूट किया था, लेकिन ये आमिर खान ने ये सब चीज़ें नहीं किया था, तो जिसके कारण उन्हें देशद्रोही टर्म <laughs> ये यूज़ कर दिया था। तो इससे क्या होता है, आमिर खान का जो इमेज है ना वो ख़राब होता है। ये ख़राब क्यों होता है, देखिए आपको पता होगा इंडियन एयरफोर्स की जो रिसेंटली बालाकोट में जो अटैक किया था ना, वो वहाँ पे बहुत क्रिटिकल रोल निभाया था। इवन कारगिल वॉर में भी इंडियन एयरफोर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। इवन आपको पता होगा हम लोग जो 1972 में पाकिस्तान के साथ वॉर जीता था ना, कराची पोर्ट में वो बम्बिंग में, वहाँ पे तो इंडियन नेवी का सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था, लेकिन इंडियन एयरफोर्स का भी जो कंट्रीब्यूशन है ना उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। अब ये सब चीज़ें जब आपके दिमाग में आ जाता है ना, तो तब आपका दिमाग में एक गलत चीज़ बिठा दिया मतलब बैठ जाता है, तो जिसके कारण आमिर खान का वहाँ पे भी इमेज खराब हुआ। उसके बाद देखिए ये जो इनका जो वाइफ है ना, ये गलत शब्द इंडिया के इंटॉलरेंस के ऊपर बोल दिया। अब ये सब चीज़ें आप जब बोलेंगे ना तो actually you are insulting constitution of India. यही लोग रहता है ना, जब ये लोग फंस जाता है जब, तब बार बार इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बोलता है कि हमारा जुडिशियरी के ऊपर, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर फेथ है। लेकिन ये सब स्टेटमेंट जब आता है ना, तब क्या होता है कि इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है आप उसको इंसल्ट कर रहे हैं, आप उनको इंसल्ट कर रहे हैं कि जिसके वजह से हमें फ्रीडम मिला है। आपको पता होगा हमें जो फ्रीडम ब्रिटिश से मिला था ना, वो फ्री में नहीं था, बहुत खून बहाना पड़ा जब, तब जाके हमें ये फ्रीडम मिला था। और अब ये सब चीज़ें क्या होता है कि एक गलत इमेज पोर्ट्रेट करता है जो सच में हार्ट करता है एज ए इंडियन। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो आमिर खान ना, मतलब ये जो लाल सिंह चड्ढा का जितना भी शूटिंग हुआ है मोस्टली ये टर्की में शूट हुआ है था। तो यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, देखिए इंडिया यूनाइटेड नेशन में कोई भी चीज़ उठाएगा ना, टर्की ऑलवेज उसको अपोज करता है, और टर्की क्या करता है, बार बार पाकिस्तान के साथ सपोर्ट करता है, और जिसके कारण क्या होता है कि जो इमेज है ना, मतलब टर्की का तो इमेज इंडिया में बहुत ख़राब है। अब आमिर खान उनका जो फर्स्ट लेडी है टर्की का, तो आप उनसे जाके मिल रहे हैं, मतलब you are actually doing something which is anti India. तो ये सब चीज़ों से आप इसको क्लब करेंगे ना, तो तब क्या होता है कि जो Lal Singh Chadda का जो फेलियर है ना, इसमें भी ये सब चीज़ कंट्रीब्यूट करता है। देखिए इसके बाद आ जाता है चाइनीज एंगल। आपको पता होगा गलवान में हम लोगों का और चाइना का क्या रिलेशन है। इवन 1960 वॉर से भी उसके बाद हमारा इंडिया चाइना का रिलेशन उतना अच्छा नहीं है, गलवान में और भी ख़राब हो गया। और ये जो मोदी गवर्नमेंट आने के बाद जब हमारा जो बॉर्डर एरिया है ना, वहाँ पर जब से ये डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ है, उसके बाद चाइना से हमारा रिलेशन ख़राब होना स्टार्ट हो गया है। और और एक चीज़ पे है, आपको पता होगा आपने इंडियन शेयर मार्केट में थोड़ा भी इन्वेस्टमेंट है या थोड़ा ये म्यूचुअल फंड शेयर्स में लेके आप मतलब आपको जस्ट एक बेसिक नॉलेज है तो आपको पता होगा इंडिया ने अभी क्या किया है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को ना बूस्ट करना स्टार्ट कर दिया। और आपको पता होगा टोटल वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग पावर हाउस है चाइना। तो चाइना को ये सब चीज़ें पसंद नहीं है। उसके बाद चाइना ने क्या किया इसके लिए, ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का जो बिजनेस है ना ये स्टार्ट कर दिया। आपको पता होगा ये जो सब मूवी है ना चाइना, मतलब मूवी इंडिया में भी रिलीज़ होता है, चाइना में भी रिलीज़ होता है। इंडिया में जो सब मूवी कोई देखता भी नहीं है, ठीक है, वहाँ पे जैसे दंगल ने देखिए, दंगल ने इंडिया में तो थोड़ा बहुत कमाए हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं कमाए हैं, लेकिन इतना मतलब 1400 करोड़ इंडिया से नहीं कमाए हैं, ठीक है। ये देखिए चाइना से 1400 करोड़ कमा लिया। उसके बाद देखिए नीचे और एक मूवी है, ये जो सीक्रेट सुपरस्टार, ये मुझे लगता नहीं है इंडिया में किसी ने ये मूवी देखा भी है, लेकिन आप मतलब चाइना में कलेक्शन देखिए 831 करोड़। तो ये सब पैसा कहाँ है, कैसे आता है? फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ याद रखिए, चाइना से जो भी चीज़ रिपोर्ट होता है ना उसका कुछ वेरीफिकेशन करना बहुत डिफिकल्ट है। क्यों डिफिकल्ट है? क्योंकि देखिए वहाँ पे जो मीडिया है ना वो कम्प्लीटली कंट्रोल्ड है, तो जिसके कारण ये रिपोर्ट भी होता है ना, तो आप मतलब मुझे पता नहीं ये फिगर सही है भी नहीं है। उसके बाद आपको पता होगा कि जो सब मूवी इंडिया में फ्लॉप होता है, स्पेशली आमिर खान का मूवी, आमिर खान का मूवी तो चाइना में कैसे चल जाता है, मतलब चाइना में इतना पैसा कैसे दे देता है, उसके लिए देखिए कम्प्लीटली मनी लॉन्ड्रिंग प्रोसेस का यूज़ किया जाता है। आपको ये पता होगा ये जो वीवो ने रिसेंटली ये किया है कि इंडिया में इनका जो सेल्स या प्रॉफिट कुछ भी मान लीजिए ऑलमोस्ट 1,25,000 इसके आसपास करता है, लेकिन यहाँ से क्या करता है, ये जो 62,000 करोड़ ना चाइना में जो इंडिया में जो सेल्स कंपनी क्रिएट करता है ना, आपको पता होगा इसके लिए ये जो कोई कुछ लॉयर भी जिम्मेदार है, कुछ चार्टर्ड अकाउंटेंट वो भी जिम्मेदार है, ये सब पैसा खाता है। इवन क्या करता है इंडिया में ये जो मतलब इंडिया में बिजनेस किया, मान लीजिए 1,25,000 ऐसा कोई बिजनेस किया, उसके बाद जो भी आपका एक्सपेंसेस है वो उनको पे किया, उसके बाद ये जो अमाउंट है ना 62,000, ये डायरेक्ट चाइना नहीं जाता है, ये फर्स्ट पे होता है, बहुत सारा सेल कंपनी क्रिएट करके रखा है चाइना ने, तो वहाँ पे पेमेंट होता है फर्स्ट, उसके बाद वो सेल कंपनी से जाता है डायरेक्ट चाइना में, ठीक है। अब ये जो जितना अमाउंट आपने भेज दिया ना इधर से, यही अमाउंट में से कुछ अमाउंट ये जो बॉलीवुड स्टार को मिल जाता है, या आप मान लीजिए जो जितना एनवायरमेंटलिस्ट होता है ना इंडिया में उन लोगों को मिलता है, सब नहीं लेकिन कुछ कुछ एनवायरमेंटलिस्ट को मिल जाता है, और जिसके वजह से आप देख लीजिए ये थर्ड क्लास मूवी भी इतना पैसा चल जाता है। तो ये भी और एक रीज़न है कि जिसके वजह से अब Lal Singh Chaddha फेल हो गया। इसके बाद देखिए कोई भी मूवी चलने के लिए आपको क्या चाहिए, एक बेहतरीन एक्टिंग होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद उनका जो स्टोरी है, वो और अच्छा होना चाहिए। उसके बाद जो पीआर है वो भी अच्छा होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देख लीजिए, ये गार्डियन का एक आर्टिकल है, गार्डियन आपको पता होगा ऑस्ट्रेलियन न्यूज़पेपर है, तो इन्होंने ये लाल सिंह चड्ढा का रिव्यू किया था। तो जहाँ पे मतलब इनका जो दिखाया गया है ना कि ये आपको पता होगा ये ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, तो एक्चुअली पायरेट्स ऑफ कैरेबियन का copy किया था ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, वो आमिर खान का ही मूवी था, आमिर खान अमिताभ बच्चन में, तो वहाँ पे भी स्टार स्टार था, लेकिन वहाँ पे भी वो सेम प्रॉब्लम हो गया कि फेल हो गया। क्यों फेल हुआ? ये बैड एक्टिंग, स्टोरी नहीं है, पीआर अच्छा नहीं। अब पीआर के लिए किसके हेल्प लेता है पीआर के लिए? कोई प्रोफेशनलिज्म नहीं है। वहाँ पे भी वही नौटंकी का एक दो जो सोशल मीडिया का स्टार है उसको उठा के ले आता है और जिस कारण इनका जो पीआर है फंस जाता है। स्टोरी देखिए पहले कॉपी करता है हॉलीवुड से, अब हॉलीवुड में प्रॉब्लम वही है, अब हॉलीवुड का चीज़ उनका जो सोसाइटी है वो अलग होता है, इंडिया का सोसाइटी अलग होता है। तो लेकिन इन लोग क्या करता है कि हॉलीवुड से स्टोरी उठाए उसके इंडिया का कंटेक्स्ट में डालने की कोशिश करता है। उससे क्या होता है कि जो मूवी बन रहा है उसमें नया तो कुछ देखने को नहीं मिलता, उसके बाद गाली मारता है, उसके बाद बैड एक्टिंग। देखिए करीना कपूर का जो एक्टिंग और कुछ रहा नहीं उनमें, ठीक है, बेकार हो गया है। सिमिलरली आमिर खान का भी देख लीजिए, जो एक्टिंग होता है मतलब थर्ड क्लास बी ग्रेडेड हो चुका है। अब ये सब चीज़ें क्लब होता है और जिसके कारण क्या होता है, ये भी एक रीज़न हो जाता है कि लाल सिंह चड्ढा ने इंडिया में मतलब ऑलमोस्ट फेल ही कर गया या फ्लॉप हो गया। फ्रेंड्स, आपसे विदा लेने का समय आ गया है। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक सेफ रहिए, अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। And thank you guys for watching my video.